नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग ram mandir से रिलेटेड current affairs और जीके को देखेंगे, जो कि आपके लगभग सभी एग्जामों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आप लोगों को पता ही होगा कि ram mandir जो है सो कितना आपको वायरल टॉपिक है, तो इससे रिलेटेड आपको current affairs और जीके का क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा आपके एग्जाम में। तो आपका जो भी एग्जाम हो, चाहे आपका स्टेट लेवल का हो, सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, railway, SSC, bank, SI, teacher, सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। इस वीडियो को हम लोग तीन हिस्सों में पढ़ेंगे। पहला हिस्सा में ram mandir से रिलेटेड आपका जीके पर चर्चा करेंगे, दूसरे टॉपिक में आपको अयोध्या से रिलेटेड जितना भी current affairs जीके है उस पर चर्चा करेंगे, और तीसरे में भगवान श्री राम से रिलेटेड जितना भी जीके और current affairs बनता है उसके ऊपर मैं चर्चा करेंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न है कि ram mandir में सोने के कितने दरवाजे हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा तेरह। ram mandir में सोने के तेरह दरवाजे हैं। ram mandir कितने एकड़ में बना है? तो देखिए दोस्तों, ram mandir जो है सो एक सौ सात एकड़ में बनाया गया है। ram mandir का जो क्षेत्र है वो आपको एक सौ सात एकड़ में बनाया गया है। देखिए दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन है, ram mandir का निर्माण करने वाली कंपनी का नाम क्या है? देखिए दोस्तों, ये बहुत बड़ी कंपनी है और इंडियन कंपनी है, जिसका आपको नाम है लार्सन एंड टुब्रो लिमिटेड, जिसको आप शॉर्ट फॉर्म में एल एंड टी के नाम से सुने होंगे। ये मुंबई की कंपनी है। देखिए दोस्तों, श्री राम की बहन का नाम क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा श्री राम की बहन का नाम था शांता देवी। देखिए दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन है, राम के गुरु कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऋषि वशिष्ठ राम के गुरु थे। आप लोग जानते होंगे, रामायण देखे होंगे, तो जो आपको ऋषि वशिष्ठ थे वो आपके राम के गुरु थे। देखिए दोस्तों, छठा प्रश्न है, रामायण के रचयिता का नाम क्या है? तो रामायण के रचयिता का नाम है महर्षि वाल्मीकि। और रामचरितमानस के रचयिता का नाम क्या है? आप लोग जानते होंगे तुलसीदास। रामायण के महर्षि वाल्मीकि और रामचरितमानस का तुलसीदास, तो आप दोनों में कंफ्यूज नहीं होइएगा। देखिए दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्री ram mandir के गर्भगृह का जो आसन का जो शिला है वो किस मार्बल या संगमरमर से बना है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ram mandir के गर्भगृह में जो आसन बनाया गया है वो किस पत्थर से बनाया गया है, किस संगमरमर से बनाया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मकराना मार्बल। मकरा, मकराना मार्बल से इसका निर्माण किया गया है। देखिए दोस्तों, अयोध्या के ram mandir का प्रवेश द्वार कैसा होगा? तो अयोध्या के ram mandir में प्रवेश द्वार पूरब की ओर होगा और सिंह के द्वार से बत्तीस सीढ़ियाँ चढ़कर प्रवेश होगा। यहाँ से दो क्वेश्चन आपको निकल के आ सकता है कि सिंह द्वार से कितनी सीढ़ियाँ है, तो बत्तीस सीढ़ियाँ हैं। और पहला क्वेश्चन आपको ये भी आ सकता है कि जो प्रवेश द्वार है वो किस दिशा की ओर है, तो वो आपको पूरब की दिशा की ओर है। वास्तुशास्त्र के हिसाब से आप हिंदू धर्म में पूरब दिशा के ओर दरवाज़ा रखना शुभ माना जाता है। देखिए दोस्तों, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि अयोध्या में बनने वाली सीता झील की लंबाई और चौड़ाई कितनी होगी? तो देखिए दोस्तों, सीता झील की जो लंबाई है वो आपको चार किलोमीटर होगी और जो चौड़ाई है वो आपको 500 मीटर होगी। तो काफ़ी बड़ा झील है आपको, जो कि सीता झील है। तो इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन बहुत चांस है कि पूछ सकता है कि सीता झील की लंबाई और चौड़ाई कितनी है। तो चार किलोमीटर लंबी है और आपको आधा किलोमीटर यानी कि पाँच सौ मीटर चौड़ी है। देखिए दोस्तों, एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, ram mandir के वास्तुकार कौन है? ये तो लगभग आपको आना ही आना है, तो वो है चंद्रकांत सोमपुरा। चंद्रकांत सोमपुरा जो है दोस्तों वो ram mandir के वास्तुकार हैं।
देखिए दोस्तों, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, राम जन्मभूमि अयोध्या को किस नाम से जाना जाता है? तो राम जन्मभूमि जो अयोध्या है उसको साकेत के नाम से जाना जाता है। साकेत के नाम से भी अयोध्या को जाना जाता है। अयोध्या किस नदी के किनारे बसा है, ये तो आप लोगों को खैर मालूम हो ही गया होगा, लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सरयू नदी के किनारे जो है अयोध्या बसा हुआ है। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोगों के एग्जाम में आ सकता है। देखिए दोस्तों, तेरहवां प्रश्न है कि ram mandir भूमि पूजन कब किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 2020 में। 2020 में ram mandir का भूमि पूजन किया गया था। यह भी प्रश्न आप लोगों का बहुत इंपॉर्टेंट है, ram mandir में द्वारों की संख्या कितनी है? ram mandir में कुल कितने द्वार हैं? तो 44 द्वार हैं। तो ram mandir में द्वारों की संख्या कितनी है? तो ram mandir में द्वारों की संख्या आपको 44 है। पंद्रहवां प्रश्न है, ये तो आप लोग को मालूम ही होगा कि ram mandir का प्राण प्रतिष्ठा कब होना है? तो 22 जनवरी 2024 को ram mandir का प्राण प्रतिष्ठा होना है। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है ये आपको लगभग चांस है कि आएगा। ये ram mandir का डायमेंशन पूछ रहा है कि ram mandir की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई कितनी है। तो ram mandir की जो लंबाई है तो पूरब से पश्चिम, पूरब से पश्चिम जो ram mandir की लंबाई है वो 380 फीट है, चौड़ाई आपको 250 फीट है और ऊंचाई आपको 161 फीट है। तो ये तीनों आपको याद रखना है। ram mandir की ऊंचाई 161 फीट, ram mandir की चौड़ाई 250 फीट और ram mandir की जो लंबाई है, लंबाई कैसे, पूरब से पश्चिम, ये भी ध्यान में रखिएगा, वो आपको 380 फीट है। तो सत्रहवां क्वेश्चन जो है वो ये है कि ram mandir में कुल कितने मंडप हैं? तो देखिए दोस्तों, ram mandir में कुल 5 मंडप हैं। तो देखिए 5 मंडप हैं, इस बात को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। वो जो आपको गुंबद होता है या फिर मंडप होता है उसको आप कह सकते हैं कि दोनों एक ही है। तो ram mandir में कुल 5 मंडप हैं और ये पांचों मंडप का अलग अलग नाम है। यदि आप लोग अगर एक डिटेल्स वीडियो चाहते हैं तो आप लोग कमेंट में जवाब दीजिए, इसके ऊपर में मैं एक और डिटेल्स वीडियो लाऊंगा जिसमें हर एक छोटा छोटा चीज़ को मैं आप लोगों के लिए बता दूंगा, आप लोगों को, ताकि परेशानी नहीं हो। देखिए दोस्तों, अठारहवां क्वेश्चन है, अयोध्या के ram mandir की वेबसाइट क्या है? दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर मैं है S R J B K T, उसके बाद है S H E T R A dot O R G. ये जो है आपको ram mandir का ऑफिशियल वेबसाइट है। इसका लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इस वेबसाइट का भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिस वेबसाइट के जरिए मैं आप लोगों को ram mandir का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहा हूँ। देखिए दोस्तों, फिर से आप लोगों के लिए एक बहुत ही वी वी आई क्वेश्चन आ गया है, अयोध्या के ram mandir को किस शैली में तैयार किया गया है? ये भी क्वेश्चन लगभग आपको किसी न किसी एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। तो ram mandir को जो है दोस्तों आपको परंपरागत जो शैली है नागर शैली, नागर शैली में बनाया गया है। तो ram mandir को किस शैली में बनाया गया है? तो ram mandir को नागर शैली में बनाया गया है। आप लोगों को मालूम होगा कि जो मंदिर बनाने का 3-4 शैली होता है, बेसर शैली, नागर शैली, तो इसमें कौन सा शैली का इस्तेमाल किया गया है? नागर शैली का इस्तेमाल किया गया है। किस मटेरियल से तैयार किया गया है अयोध्या में रामलला का सिंहासन? तो देखिए दोस्तों, सिंहासन पर सोना मढ़ा गया है, उससे रामलला का जो सिंहासन है वो तैयार किया गया है। रामलला का जो आपको मूर्ति है उस जिस सिंहासन पर बैठेंगे उस सिंहासन को संगमरमर से तैयार किया गया है और उसके ऊपर सोना चढ़ा दिया गया है। देखिए दोस्तों, इसमें हम लोग जो है सो अयोध्या से रिलेटेड प्रश्न देखेंगे। सरयू नदी कहाँ से निकलती है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो मानसरोवर से निकलती है। दोस्तों बाईसवां प्रश्न है, किस वेद में सरयू नदी के बारे में बताया गया है? तो ऋग्वेद में सरयू नदी के बारे में बताया गया है। चार वेद है जिसमें से ऋग्वेद में सरयू नदी के बारे में बताया गया है। देखिए दोस्तों, फिर से एक बार वही क्वेश्चन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अयोध्या का पुराना नाम क्या था? तो अयोध्या का पुराना नाम आपको साकेत था। देखिए दोस्तों, अयोध्या की फेमस चीज़ क्या है? तो आप लोगों को मालूम होगा कि महाकाव्य रामायण और श्री रामचरितमानस जो है सो अयोध्या में बहुत ही फेमस है। अयोध्या इस चीज़ को लेकर बहुत ही प्रचलित है। अयोध्या कितने साल पुराना है? देखिए दोस्तों, बाईस सौ बाईस सौ ईसा पूर्व, ध्यान दीजिएगा ईसा पूर्व है, बाईस सौ ईसा पूर्व जो है सो आपको अयोध्या पुराना है। यानी कि आज आपको 2024 है तो 2024 से 2200 ईस्वी पहले जाइएगा, उतना पुराना हम लोगों का अयोध्या है। अयोध्या में कुल कितने घाट हैं? तो देखिए दोस्तों, अयोध्या में कुल इक्यावन घाट हैं। देखिए दोस्तों, अयोध्या किस राज्य में है? तो अयोध्या जो है उत्तर प्रदेश राज्य में है। अयोध्या क्यों इतना प्रसिद्ध है और क्यों इस पर में इतना चर्चा हो रहा है? तो भगवान श्री राम की नगरी होने के कारण ये आपको अयोध्या बहुत फेमस है। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन हो सकता है कि अगर क्वेश्चन का लेवल बढ़ाया जाए, खासकर अगर यूपी से रिलेटेड कोई एग्जाम है तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि अयोध्या का क्षेत्रफल क्या है। तो देखिए दोस्तों, 2522 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ अयोध्या है, यानी कि इसका जो क्षेत्रफल है वो है आपको 2522। देखिए दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अयोध्या एयरपोर्ट का नाम क्या है? इसका सही आंसर है महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम। ये पूरा नाम याद रखिएगा, क्या नाम है? महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अयोध्या धाम। याद रखिएगा कि अयोध्या में जो एयरपोर्ट बना है वो आपको राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। यानी कि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का मतलब होता है कि आप इंडिया से बाहर जा सकते हैं और आ सकते हैं, ऐसा आपको हवाई अड्डा बनाया गया है अयोध्या में। देखिए दोस्तों, ये आपको यूपी वाले के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अयोध्या की जनसंख्या कितना है। तो आप लोग देख सकते हैं चौबीस सत्तर नौ सौ छियानवे आपको लगभग इतना जनसंख्या है अयोध्या का। लेकिन जो कि उतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है अगर आप लोग दूसरे स्टेट से आते हैं, लेकिन अगर यूपी के हैं अगर आप लोग, तो हो सकता है कि ये क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में पूछ लिया जाए। तो अगर आप लोग बाहर के हैं तो स्किप कर सकते हैं, यूपी के हैं तो पढ़ लीजिएगा, बाकी सारा क्वेश्चन आपको सभी स्टेट के लिए है। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अयोध्या की भाषा क्या है? तो अयोध्या की भाषा अवधी है। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है ये भी सिर्फ यूपी वालों के लिए है। अयोध्या में कुल कितने गांव हैं? तो बारह सौ बहत्तर गांव हैं। ये भी सिर्फ यूपी वाले के लिए है, अदर स्टेट वाले इस क्वेश्चन को स्किप कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, अयोध्या में ram mandir में भक्ति का केंद्रीय पात्र किसे माना जाता है? तो ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है, भगवान श्री राम को। अयोध्या में ram mandir का शिलान्यास समारोह कब आयोजित किया गया था? तो 2020 में ram mandir का भूमि पूजन या शिलान्यास, दोनों एक ही शब्द है, कंफ्यूज नहीं कीजिएगा आप लोग, एक ही शब्द है।
भगवान राम के जीवन में कौन सा महाकाव्य संबंधित है? देखिए दोस्तों, ये सब क्वेश्चन कुछ कुछ मैं इजी डाल दिया हूँ क्योंकि लोग इसमें फंस जाते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों को महाकाव्य का मतलब नहीं होगा, महाकाव्य ये क्या है तो वो फंस जाएंगे। तो वो कौन सा है? रामायण है। रामायण जो है एक महाकाव्य है। देखिए दोस्तों, अयोध्या एयरपोर्ट का उद्घाटन कब किया गया है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अयोध्या एयरपोर्ट का जो उद्घाटन है वो 30 दिसंबर 2023 को पीएम मोदी के द्वारा किया गया है। ये डेट भी आप लोग याद रखिएगा। देखिए दोस्तों, अयोध्या के रामलला की मूर्ति किसने बनाई है? तो देखिए, कर्नाटक के प्रसिद्ध मूर्तिकार अरुण योगी राज ने बनाया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको मैं स्टार लगा दीजिए कि रामलला की मूर्ति किसने बनाई है? कर्नाटक के प्रसिद्ध मूर्तिकार अरुण योगी राज ने बनाया है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? तो आपको करंट अफेयर से रिलेटेड भी दो चार क्वेश्चन में डाल देता हूं, जैसे आनंदीबेन पटेल है, और सीएम आपको तो मालूम ही है, हम बताएंगे नहीं कि यूपी के सीएम कौन है। देखिए दोस्तों, चालीसवां प्रश्न है, अयोध्या में कुल कितने Bank और कितने पुलिस स्टेशन है? ये बकवास क्वेश्चन है, इसको आप लोग स्किप कर दीजिएगा। अयोध्या में कुल दस Bank है और लगभग उन्नीस पुलिस स्टेशन है, जो कि मैं आप लोग को बता दिया हूँ। यूपी से है तो आप लोग पढ़ लीजिएगा, नहीं तो हंड्रेड परसेंट इसको स्किप कीजिएगा, इस क्वेश्चन को मत देखिए। देखिए दोस्तों, आप लोगों को मालूम होगा, खासकर आपको Railway में जो एग्जाम हुआ था उसमें आपको धार्मिक चीज़ों से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया था। तो ऐसे में मैं आप लोगों को रामायण से रिलेटेड, भगवान श्री राम से, श्री लक्ष्मण जी से, हनुमान जी से रिलेटेड जो क्वेश्चन है, जो कि आपको पिछले बार एनटीपीसी का जो Railway का एग्जाम हुआ था, ग्रुप डी का जो एग्जाम हुआ था, उसमें बराबर पूछा गया है। यहाँ तक कि Bank के एग्जाम में भी आप आपको धार्मिक चीज़ों से आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो ऐसे में मैं आप लोगों के लिए कुछ चुनिंदा क्वेश्चन लेकर के आया हूँ, ताकि अगर आपको भगवान श्री राम, लक्ष्मण, सीता जी या फिर आपको हनुमान जी से रिलेटेड क्वेश्चन आता है तो ताकि आप लोगों को परेशानी नहीं हो। तो मूल रामायण की रचना किसने की थी? तो मूल रामायण की रचना महर्षि वाल्मीकि ने की थी, लेकिन बाद में जो रामायण जिसको रामचरितमानस का कहा जाता है, उसका जो रचना है वो तुलसीदास किए थे। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। लक्ष्मण को किसका अवतार माना जाता है? तो लक्ष्मण को शेषनाग का अवतार माना जाता है, यानी कि जिस आसन पर विष्णु जी रहते हैं शेषनाग, उनका अवतार लक्ष्मण जी को माना जाता है। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन पे भी स्टार लगा लीजिए, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। उस जंगल का नाम क्या था जहां भगवान राम, लक्ष्मण और सीता वनवास के दौरान रहे थे? तो उसका है दंडकारण्य वन। दंडकारण्य वन जो है वो आपको उस जंगल का नाम है जहां पर मैं भगवान श्री राम, लक्ष्मण और सीता माता जो है जहाँ पर मैं रही थी, उस जगह का नाम दंडकारण्य है। देखिए दोस्तों, भगवान राम के पिता का नाम क्या है? भगवान राम के पिता का नाम दशरथ है। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है। भावार्थ रामायण किसने लिखी है? तो एकनाथ ने लिखी है। भावार्थ रामायण जो है वो एकनाथ ने लिखी है। देखिए दोस्तों, छियालीसवां प्रश्न है, उस धनुष का नाम क्या था जिसको भगवान राम ने देवी सीता स्वयंवर में उनसे विवाह करने के लिए तोड़ा था? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन पिनाक धनुष। पिनाक धनुष जो है वो महादेव का धनुष था, भगवान शिव का धनुष था, जिसको भगवान परशुराम ने हिफाजत से रखा था और उसी धनुष को जो है सो राम जी तोड़ देते हैं। उस धनुष का नाम रहता है पिनाक धनुष। धनुष किसका था? भगवान महादेव का। रखा किसने था? तो भगवान परशुराम। भगवान राम की पत्नी कौन है? देखिए दोस्तों, भगवान राम की पत्नी माता सीता है। देखिए दोस्तों, भगवान राम का जन्म कहाँ हुआ है? तो भगवान राम का जन्म जो है अयोध्या में हुआ है। इसको लेकर के काफ़ी विवाद हुआ था देश में कि भगवान का ram mandir क्यों अयोध्या में ही बनेगा, बहुत सारा जगह है कहीं और बन जाए। तो भगवान राम का जन्म अयोध्या में हुआ था, इसीलिए भगवान राम का मंदिर अयोध्या में ही बना है। भगवान राम के कितने पुत्र थे? भगवान राम के दो पुत्र थे, लव और कुश।
भगवान श्री राम को कितने वर्ष का वनवास हुआ था? भगवान श्री राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था। और आप लोग को मालूम है वनवास के समय कहाँ रहे थे? दंडकारण्य वन में रहे थे। देखिए दोस्तों, ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छा लगा है डिसलाइक कीजिए। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।